हेलो दोस्तों तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि अपने पौधे को किसी भी जानवर यानी कि गिलहरी, कौवे वगैरह इन सबसे किस तरह से बचाया जा सके। जो आपकी बरसों की मेहनत है वो बिल्कुल अच्छी तरह से हो और अच्छे से पौधे ग्रो करें, उनसे किस तरह से बचाया जा सके। तो वीडियो को पूरे देखिए, वीडियो को स्किप ना करें।
हेलो दोस्तों, क्या आपके पौधे को भी गिलहरी या फिर कोई दूसरे पक्षी नुकसान पहुंचा रहे हैं? क्या इस तरह देख सकते हैं जिस तरह मेरे पौधे को नुकसान पहुंचाया उन्होंने, पूरी टहनी जो शाखाएं हैं उसको पूरी तरह से नष्ट कर दिया उन्होंने। ये देख सकते हैं आप, जगह जगह से इसको काट दिया है। तो ये आप देख सकते हैं हमारी इतनी जो बरसों की मेहनत होती है वो सारी सारी ख़राब कर देते हैं। ये देख सकते हैं ये बैगन का पौधा था जो काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा था और इसके ऊपर से पूरी जो ब्रांच थी वो कट कर दी और इसमें नई ब्रांचेज अब निकलना शुरू हुआ है। जैसे तैसे मैं इस पौधे को बचा पाया हूँ। तो मेरी छत पर भी इस तरह से गिलहरियों ने बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया था, तो उसका आज मैं निवारण आपको बताने वाला हूँ। अगर आपको भी इसी तरह से परेशानियों से जूझना पड़ता है, यानी कि कोई भी पक्षी है या फिर गिलहरी वगैरह जो नुकसान पहुँचाते हैं, तो उनसे किस तरह से बचा जाए, उन्हें भी हम किसी तरह का नुकसान ना पहुँचाएँ और उन्हें अपनी छत से हम उन्हें भगाने में कामयाब भी रहें। तो इस तरह का मैंने एक नुस्खा लेके आया हूँ। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई हुई है, चाहे तो आप उसे भी देख सकते हैं। ये दूसरा नुस्खा लेके आया हूँ, ठीक है। तो हम देखेंगे कि ये किस तरह से काम करता है। ये देख सकते हैं आप, छुई मुई का पौधा पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। ये देख सकते हैं आप, मेन ब्रांच ही ख़त्म कर दिया है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ क्या हमें करना चाहिए। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक खाली कप, यानी आप कुछ भी ले सकते हैं। थोड़ा सा पानी चाहिए होगा हमें, ठीक है। और जो इसमें मेन चीज़ है वो हमें चाहिए होगी तीखी लाल मिर्च, ठीक है। ये मिर्च बहुत ही ज़्यादा तीखी होनी चाहिए, तभी गिलहरी इससे भागेगी। और साथ ही आप देख सकते हैं मैंने कुछ LLOLLIPOP बनाए हुए हैं जो कि रुई से बनाए हुए कॉटन जिसे कहते हैं, रुई से बनाए हुए एक लकड़ी में लगा लिया है मैंने, ठीक है। ये किस तरह से बनाना है ये भी मैं आपको बताऊंगा अपनी इस वीडियो में, ठीक है। तो ये सब कुछ मुझे अपने को सामान चाहिए होगा। तो अब क्या करना है कि जो एक खाली गिलास है मैं उसमें थोड़ा सा इसमें पानी डाल लेता हूँ। पानी डालने के बाद क्या करना है कि जो हमारे पास जो तीखी मिर्च है ना वो हमें इसमें डाल लेनी है और चम्मच की सहायता से हमें इसे अच्छे से घोल लेना है इसमें, ताकि अच्छी तरह से जो तीखी मिर्च है वो पानी में अच्छी तरह से घुल जाए, ठीक है। मिर्च का इस्तेमाल इसलिए करते हैं जो इसमें तीखापन निकलता है, झड़प सी निकलती है, जो काफ़ी ज़्यादा हीट होती है, मतलब कि, तो उससे क्या होता है, जो गिलहरी पौधे के पास आएगी तो इसकी हीट को सूंघ के वो दूर भाग जाएगी, जिससे कि गिलहरी जो है आपके पौधे को नुकसान नहीं पहुंचाएगी और दूर से ही वो एक दो बार आएगी और उसके बाद वो भाग जाएगी, ठीक है। तो इसका कैसे इस्तेमाल करना है और हमें पौधे के साथ किस तरह से देना है तो वो मैं आपको बताता हूँ, ताकि हमारे पौधे को भी किसी तरह का कोई नुकसान ना हो। तो आप देख सकते हैं ये जो LLOLLIPOP मैंने बनाया एक लकड़ी पे लगा के ऊपर से इस पर कॉटन लगाया और साथ ही इस पर मैंने टेप लगा दिया है, जिससे कि जो हमारा ऊपर से कॉटन है वो इधर उधर भगे ना, ठीक है। तो ये बहुत ही आसानी से बन जाएगा, आप घर पर भी इसे और आसानी से बना सकते हैं। तो हमें क्या करना है कि लकड़ी मैंने इसलिए लगाई ताकि जो हम गमले में जब इसे लगाएंगे तो ये ऊपर लगी रहेगी, मतलब हमारी मिट्टी को भी नुकसान नहीं पहुंचाएगी मिर्च वगैरह कुछ भी है। तो इसे हमें क्या करना है कि जो हमने घोल बनाया है तीखी मिर्च का, उसमें अच्छी तरह से इसे डुबो लेंगे, जिससे कि जो इसका घोल है मतलब कि तीखापन है वो अच्छी तरह से कॉटन में समा जाए।
अच्छी तरह से भर जाए। तो आप देख सकते हैं अच्छी तरह से भर चुका है और हमारे तैयार हो गया है। तो इसे थोड़ा सा हम क्या करेंगे, इसे निचोड़ लेते हैं ताकि इधर उधर इसका जो तीखापन है वो कहीं पे भी फैले ना, मतलब लिक्विड जो है बना हुआ है वो फैले ना। और आप देख सकते हैं हमारा तैयार हो चुका है, ठीक है। आप अपने गमले के हिसाब से ये बना सकते हैं, जितने आपको रिक्वायरमेंट है, जिस पौधे पर वो ज़्यादा नुकसान पहुँचा है उस हिसाब से बना सकते हैं। तो ये बन के तैयार हो गया। मैं देखिए किस तरह से हम इसे पौधे पर देने वाले हैं। तो देख सकते हैं जो मेन ब्रांच होती है ना, उसके नज़दीक ही आपको इसे मिट्टी में लगा देना है। देखिए कितना बढ़िया बनाया हुआ है ताकि हमारा ऊपर ही ऊपर रहेगा और जो गिलहरी आएगी वो हमारे सीधे मेन ब्रांच की तरफ ही आती है सबसे पहले। तो वो इसके एरिया में जिधर भी वो आएगी वो इसको सूंघेगी और वो दूर भाग जाएगी, जिससे कि आपका पौधा पूरी तरह से सुरक्षित रहेगा। ठीक इसी तरह से मैं बाकी के अपने पौधे, जैसे कि ये मेरा छुई मुई का पौधा है, मैं इसमें लगाया था, इसको मैं दोनों तरफ से इसको कवर कर देता हूँ। ये देख सकते हैं आप, मैंने इसे दोनों तरफ से इसे कवर कर दिया है ताकि गिलहरी किसी तरफ से आएगी तो वो दोनों साइड से वो सूंघ कर दूरी भाग जाएगी, जिससे कि मेरा जो पौधा है वो पूरी तरह से सुरक्षित रहेगा। क्योंकि हमें देखिए गिलहरी को भी हमें किसी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाना है, उसे भी, क्योंकि उसे भी जीने का पूरा हक है। तो इसलिए हम सिर्फ यही नुस्खा करेंगे जिससे कि वो दूर भाग जाए। ठीक वैसे ही बाकी के जो मेरे जो बाकी जो LLOLLIPOP जो मैंने बनाए वो बचे हुए हैं, उसे ही मैं इस तरह से तैयार कर लेता हूँ और जो बाकी जितने मेरे पौधे मैं उनमें भी इसको लगा देता हूँ। ठीक है, तो यही एक नुस्खा है और दूसरा भी एक और नुस्खा मैंने बनाया हुआ है, वो आप, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप चाहें तो उसके जाके आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाके ये देख सकते हैं मैंने बाकी अपने सही पौधे पर लगा दिया है। तो ये किस तरह का नुस्खा आपके यहाँ काम करता है नहीं करता है, आप एक बार मेरे को कमेंट करके बताइएगा। और आपको कैसी लगी मेरी वीडियो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, क्योंकि मैं इस तरह की तमाम जानकारी मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। तब तक के लिए धन्यवाद। प्लीज़ प्यार करें चैनल को और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर करें अपने लोगों के साथ।